नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Sonad study point के ऊपर। बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, इस सेशन के अंदर चिकित्सा विभाग की बहुत बड़ी अपडेट के बारे में, जिसका सभी को इंतज़ार था कि इस टाइम पे चिकित्सा विभाग में क्या चल रहा है। जैसा कि आपको पता है कि कोर्ट ने nursing officer की जो भर्ती थी उसके ऊपर स्टे लगा दिया था, रोक लगा दी थी, तो उसको लेकर के बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में इस सेशन में चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता है, हमने पहले वीडियो के माध्यम से आपको बताया था कि जितेंद्र छंगाणी जी एक स्टूडेंट था, उसने कोर्ट में याचिका लगाई और उस याचिका के बाद में कोर्ट ने nursing officer के ऊपर स्टे लगा दिया था, क्योंकि जितेंद्र जी जो स्टूडेंट है उन्होंने जो अनुभव प्रमाण पत्र है नागौर से सीएमएचओ ने बनाया, वो पुराना अनुभव प्रमाण पत्र लगाया था, तो उसके आधार पर कोर्ट ने स्टे लगाया और 4 नवंबर को सुनवाई है, क्योंकि 4 नवंबर को सरकार को सॉरी सरकार को पेश करना है जवाब कि आपने इनको बोनस अंक क्यों नहीं दिया। तो इसको लेकर के बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है, देखते हैं क्या है पूरी सूचना। जैसा आप देख पा रहे हो कि चिकित्सा विभाग भर्ती 2023 कोर्ट हटाएगा स्टे, अर्थात रोक हटाएगा, चिकित्सा विभाग ने की पूरी तैयारी। इससे संबंधित क्या महत्वपूर्ण अपडेट है, ये जो चिकित्सा विभाग है उसने एक लेटर जारी किया है, एक आदेश जारी किया है न्यायिक प्रकरण से संबंधित। ये जितने भी विभाग है उन सभी विभाग को क्या जारी किया है, एक लेटर जारी किया है कि आपने जितने भी स्टूडेंट्स को अनुभव प्रमाण पत्र दिया है और जो पुराने फॉर्मेट में दिया है, जो पुराने फॉर्मेट में आपने उपलब्ध करवाया है जिसमें कोविड का जिक्र नहीं किया है, उसकी सूचना आप हमारे पास भेजिए। विभाग से चिकित्सा विभाग निर्देशक हो, एनएचएम या एड्स का हो, अधिकृत अधिकारी सहकारिता विभाग हो या क्षय रोग नियंत्रण अधिकारी हो, कोई सा भी डिपार्टमेंट हो, इन सभी डिपार्टमेंट से लेटर के भेजा है और उस लेटर का जवाब मांगा है कि आपने कितने अनुभव प्रमाण पत्र ऐसे जारी किए हैं जिनमें कोविड का जिक्र नहीं किया, अर्थात पुराने फॉर्मेट में बना करके दिया है, क्योंकि सरकार को 4 नवंबर को जवाब पेश करना है। किसमें पेश करना है, कोर्ट में पेश करना है। आगे इसके अंदर देखो आप कि ये जो लेटर जारी किया गया वो क्यों जारी किया गया। उपयुक्त उपरोक्त विषयांतर्गत लेख है कि नर्सिंग एवं पैरामेडिकल सीधी भर्ती 2023 के संदर्भ में अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए जाने हेतु अधिकृत किया जाकर पात्र अभ्यर्थियों को निर्धारित प्रपत्र में अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने हेतु प्रशासनिक विभाग द्वारा 25 चार 2023 को विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए गए थे। माननीय न्यायालय उच्च न्यायालय जोधपुर में दायर एसीबी सिविल रिट पिटीशन संख्या ये जितेंद्र छंगाणी बनाम सरकार व अन्य माननीय न्यायालय द्वारा दिनांक 19/10/2023 को निम्नलिखित आदेश पारित किया गया। क्योंकि जितेंद्र जी छंगाणी जो स्टूडेंट है उन्होंने कोर्ट में याचिका लगाई और उस याचिका में कोर्ट ने स्टे मांगा और चिकित्सा विभाग से जवाब मांगा है, तो उसको लेकर के ये लेटर जो तमाम विभाग उनको जारी किया गया कि चिकित्सा विभाग को जवाब पेश करना है, इसलिए आपने जितने भी अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए हैं पुराने फॉर्मेट में उनकी सूचना भिजवाइए। ये लिख रखा it we be it would be required to the respondent to procure list all the case where the candidate have been deprived of the bonus marks only on account of column B missing in the experience certificate as claimed by counsel और the respondents. कि आपने जितने भी पुराने अनुभव प्रमाण पत्र के फॉर्मेट में आपने अनुभव प्रमाण पत्र बना करके दिया है जिसमें कॉलम बी जो कोविड वाला था उसका जिक्र नहीं था, तो इसकी सूचना आप हमें उपलब्ध करवाइए। अतः माननीय न्यायालय द्वारा पारित उक्त आदेश की पालना में nursing officer पद के ऐसे अभ्यर्थी जिनको आप द्वारा दिनांक पाँच पाँच दो हज़ार तेईस से ग्यारह छः दो हज़ार तेईस की अवधि के मध्य जारी किए गए अनुभव अनुभव प्रमाण पत्र में बिंदु संख्या आठ से संबंधित प्रविष्टि अंकित नहीं किए जाने के फलस्वरूप बिंदु संख्या सात व आठ तथा तक अन्य प्रविष्टियां नियमानुसार अंकित की गई की सूचना आज ही इस पर भिजवाने, साथ ही प्रशासनिक विभाग द्वारा जारी निर्देश दिनांक पच्चीस चार दो हज़ार तेईस में संलग्न प्रपत्र के अनुसार अनुभव प्रमाण पत्र जारी नहीं किए जाने के कारण की सूचना भी भिजवाएं ताकि तदनुसार माननीय न्यायालय में प्रकरण का जवाब प्रस्तुत किया जा सके, इसे सर्वोच्च प्राथमिकता प्रदान करे। तो यही था कि आपने जितने भी अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए उनकी सूचना उपलब्ध करवाइए, क्योंकि जो माननीय न्यायालय ने जवाब मांगा है उसका जवाब हम उनके पास पेश कर सके। तो चार तारीख को जवाब पेश करने के बाद आपके जो nursing officer के ऊपर जो स्टे लगा हुआ है वो स्टे अट जाएगा, क्योंकि चिकित्सा विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है। वो चार तारीख को जवाब पेश कर देगा, क्योंकि जितने भी पुराने अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए हैं उनकी सूचना उसके पास उपलब्ध हो जाएगी और वो जवाब पेश कर देगा। इसके बाद में आपकी स्टे अट जाएगा और आपकी जो भर्ती प्रक्रिया है चुनाव आयोग से परमिशन मिलने के बाद में और आगे की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। तो यह।